दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका Prajapati News में। How sugar is made from sugar cane. दोस्तों, क्या आपको मालूम है चीनी कैसे बनती है? जैसा कि आपको दिख रहा होगा कितनी आसानी से ताजी ताजी चीनी बन रही है। चलिए पूरा प्रोसेस जानते हैं, आखिर चीनी फैक्ट्री में बनती कैसे है। दोस्तों, शायद ही ऐसा कोई शख्स होगा जिसे मीठा ना पसंद हो, क्योंकि थोड़ा बहुत ही सही, लेकिन हम सभी मीठे के दीवाने हैं। और मीठे के लिए इस दीवानगी का असर अभी से नहीं बल्कि 2000 सालों से भी पहले से चला आ रहा है, क्योंकि मीठे का स्वाद मुंह में आते एक अलग एहसास होता है। वो हमारे दिमाग में खुश रहने वाले हार्मोन्स, जिन्हें डोपामिन कहा जाता है, उन्हें सक्रिय कर देता है। खैर, मिठास तो हमारे दिमाग में असर करती ही है, लेकिन जब बात मीठे की आती है तो सबसे पहले चीनी का जिक्र आता है, क्योंकि अधिकतर चीजें चीनी से ही तो बनती हैं। लेकिन जब दुनिया भर में मौजूद अधिकतर स्वादिष्ट चीजें चीनी से बनकर तैयार होती हैं, तो सवाल यह आता है कि आखिर चीनी किस चीज से बनकर तैयार होती है और इसे बनाने के लिए किन-किन प्रक्रियाओं से गुजरना पड़ता है। दोस्तों, आज की वीडियो में मैं यानी आपको दोस्त विशाल प्रजापति आपको ये बताने वाला हूं कि किस तरह बड़ी-बड़ी फैक्ट्रीज में चीनी बनकर तैयार होती है। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, लेकिन हाँ, वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो के नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दिख रहा होगा, उस पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लें और साइड में बेल आइकॉन भी दिख रहा होगा, उस पर भी क्लिक कर लें ताकि आपको वीडियो मिले सबसे पहले। दोस्तों, सबसे पहले हम आपको ये बताना चाहेंगे कि ब्राजील के बाद दुनिया में दूसरे नंबर पर सबसे ज्यादा चीनी का उत्पादन हमारे भारत में ही होता है और ये उत्पादन साल दर साल बढ़ता ही जा रहा है। लेकिन जब बात इसके बनने की प्रक्रिया की आती है तो सबसे पहले गन्ने को खेतों से काटकर sugar mill तक लाया जाता है और ये चीनी बनने की सबसे पहली प्रक्रिया है, क्योंकि चीनी अधिकतर गन्ने से ही तो बनाई जाती है। हालांकि इसे बनाने के लिए गन्ने के अलावा शकरकंद का भी इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन भारी मात्रा में गन्ना ही चीनी बनाने के लिए उपयोगी होता है। इस वजह से जब गन्नों को खेतों से निकालकर sugar mill तक लाया जाता है तो उनके छोटे-छोटे टुकड़े किए जाते हैं और उन टुकड़ों के लिए इन्हें चॉपर नामी मशीन में डाला जाता है। इस मशीन में गन्नों के बराबर साइज के टुकड़े होते हैं और ऐसा इसलिए होता है ताकि इन्हें सही मात्रा में निचोड़कर ज्यादा से ज्यादा रस निकाला जा सके। और फिर दोस्तों, गन्नों को धोया जाता है और जब गन्ने पूरी तरह से साफ हो जाते हैं तो उन्हें निचोड़ने के लिए क्रैशर में डाल दिया जाता है ताकि गन्ने का रस और छिलका पूरी तरह से अलग-अलग हो जाए। दोस्तों, शुगर इंडस्ट्री में अलग होने वाले छिलकों को बगास कहते हैं, जिसे बाद में ईंधन के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों, ये इतना पावरफुल ईंधन है कि शुगर इंडस्ट्री की तमाम जरूरतों को इसी की मदद से पूरा कर लिया जाता है। गन्ने के छिलके और उसके रस को अलग करने के लिए जो मशीन इस्तेमाल होती है उसे मिल हाउस कहते हैं। दोस्तों, मिल हाउस से हासिल होने वाले गन्ने के रस को छानकर प्रोसेस हाउस में भेज दिया जाता है और उसी प्रोसेस हाउस में गन्ने के रस को चीनी के दानों तक के प्रोसेस को तय करना होता है, जहां सबसे पहले गन्ने के रस को 75 डिग्री पर गर्म किया जाता है और फिर इसमें मिल्क ऑफ लाइम मिलाया जाता है। और इसे मिलाने का एकमात्र मकसद यही होता है कि गन्ने में मौजूद एसिडिटी को कम किया जा सके, क्योंकि उसके अंदर हल्की फुल्की एसिड की मात्रा होती है।
लेकिन इस अम्ल को मिलाने के बाद वो कम हो जाती है और फिर उसे करीब 104 डिग्री में गर्म करके क्लैरिफायर में डाला जाता है, जहां पर उस रस के अंदर तरह तरह के फूड ग्रेड केमिकल इसमें डाले जाते हैं ताकि रस में मौजूद तरह तरह की इंप्योरिटीज वगैरह नीचे बैठ जाए, जिस वजह से हमें साफ रस ऊपर की सतह पर आता हुआ दिखाई देता है। तो दोस्तों, साफ रस ऊपर आ चुका होता है, इसे इवेपोरेटर की मदद से भाप में उबाला जाता है ताकि रस में मौजूद पानी भाप बनकर अलग हो जाए और इसी प्रोसेस की वजह से रस गाढ़ा होकर शीरा बन जाता है। और फिर ये गाढ़े शीरे को भाप के जरिए गर्म करके चीनी के खान दाने यानी कि रॉ sugar crystals बनाए जाते हैं। और जब ये रॉ sugar तैयार हो जाते हैं तो इसका कुछ हिस्सा रख लिया जाता है, क्योंकि इसे मिश्री बनाने वाले लोग खरीद लेते हैं, क्योंकि इस तरह की चीनी केमिकल से भरी पड़ी रहती है, जिस वजह से मिश्री बनाने के लिए एक कढ़ाई में रॉ sugar यानी पानी और थोड़ा सा दूध डालकर अच्छे से उबाला जाता है। और कई घंटों तक उबालने के बाद जब ये लेसदार हो जाती है तो पहले से तैयार दूसरे बर्तन जिनके ऊपर धागे लगाए जाते हैं उसमें डाल दिया जाता है और फिर आठ दिनों तक इन्हें पूरी तरह से ढककर रखा जाता है ताकि इसको किसी भी तरह की हवा ना लगे। और जब आठ दिनों बाद इसे खोला जाता है तो रॉ sugar से मिश्री बनकर तैयार हो जाती है, जो कि चीनी की तरह ही होती है, लेकिन उसका स्वाद थोड़ा अलग होता है। और दोस्तों, हम आपको बताना चाहेंगे कि रॉ sugar से बताशे भी बनाए जाते हैं, जिसके लिए कढ़ाई में चीनी, पानी और रंग को सफेद करने के लिए बेकिंग सोडा या हाइड्रो पाउडर डालकर अच्छी तरह से पका लिया जाता है और बाद में इसके छोटे-छोटे ड्रॉप्स गिराकर बताशे बनाए जाते हैं। पर अब बात करते हैं असल मायनों में जो छोटी-छोटी चीनी हम खाने में प्रयोग करते हैं वो किस तरह बनती है। उसके लिए दोस्तों रॉ sugar को शीरे से अलग करने के लिए एक खास तरह की छलनी से गुजारा जाता है, जहां देसी चीनी और शीरे को अलग कर दिया जाता है। दोस्तों, उस शीरे को मोलासेस कहते हैं और इसे कई तरह के प्रोसेस से गुजार कर कई ग्रेड्स की चीनी बनाई जाती है और आखिर में जो मोलासेस बचता है उससे फाइनल मोलासेस कहते हैं और ये शुगर इंडस्ट्री के लिए बाई प्रोडक्ट होता है, जबकि हासिल होने वाली देसी चीनी को गर्म पानी में डालकर दोबारा से मेल्ट किया जाता है और दोस्तों फिर इन्हें लीकर में डाला जाता है, जिसके अंदर कई तरह के फूड ग्रेड केमिकल्स डाले जाते हैं ताकि चीनी का कलर सफेद हो जाए। और फिर इस देसी चीनी को छानकर प्योरीफाई किया जाता है और फिर दोस्तों उससे हासिल होने वाली चीनी को गर्म हवा से पूरी तरह से साफ कर दिया जाता है, जिसके बाद इस फाइनली चीनी के दानों को चीनी के साइज की छलनियों से गुजार कर अलग-अलग कर दिया जाता है, जहां बारीक और मोटे दाने वाली चीनी को पैक करके सप्लाई के लिए भेज दिया जाता है और जो दाने छोटे रह जाते हैं उन्हें पीसकर शुगर पाउडर बना दिया जाता है। तो दोस्तों आप समझ गए होंगे कि किस तरह खेतों में लगे गन्ने से लेकर चीनी के दानों का ये सफर अलग-अलग प्रोसेस से होकर गुजरता है। बाकी आपका इसके बारे में क्या कहना है हमें कमेंट करके बताइए और इसी तरह की शानदार वीडियोस को लगातार देखने के लिए हमारे चैनल Prajapati News को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब तो कर ही देना। हम फिर मिलेंगे नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। दोस्तों आपकी स्क्रीन पे दो और वीडियोस दिख रही हैं, जिसे देखने के लिए आप इस स्क्रीन पर क्लिक करें। दोनों देखिएगा, बहुत अच्छी वीडियो बनी है।